ओम शांति। तो आज हमें दो वानियां हैं अभ्यास के लिए। पहली वाणी है 13 March 69 की और दूसरी उसके आगे की 20 March 69 की। तो ये वानियाँ छोटी वानियाँ हैं, लेकिन सार बहुत है, माना बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर हमें अच्छा खासा मनन चिंतन करना होगा और उन बातों को, मक्खन को जीवन में धारण भी करना होगा। तो सबसे पहली जो वाणी है, जैसे आप देख पा रहे हो, जो उसका टाइटल है प्रेम और शक्ति के गुणों की समानता। तो इस वाणी में बाबा ने वर्तमान समय के अनुसार प्रेम और शक्ति, इन दो गुणों की हम आत, ब्राह्मण आत्माओं में समानता होनी चाहिए, इसके ऊपर जोर दिया हुआ है। और फिर न कि सिर्फ समानता, लेकिन वो साथ हो, साथ ही एक ही समय पर दोनों गुण समान रीति से अभिव्यक्त हो, इसके ऊपर अटेंशन खिंचवाया। फिर अपने अभी के वर्तमान समय, भविष्य के भी सौभाग्य को सुमिरन करते हुए सदैव उन्नति को ही प्राप्त करना है, इस पॉइंट को भी लिया हुआ है। फिर बाप दादा के सामने तब कुमारियां भी बैठी हुई थी, तो कुमारियों से बाबा ने उन आत्माओं से बात की और अमृत वेला और नुमा शाम दोनों के ऊपर ध्यान खिंचवाया है। वैसे ही हाँ, संगठन में चलते हुए संस्कार मिलन की रास करना, स्वयं को मोल्ड करते चलना, इसके ऊपर भी अटेंशन खिंचवाया। और हाँ, आप ही जब ये अटेंशन हर एक आत्मा के ऊपर है तो जरूर उसके कर्म ऐसे होंगे जिससे गुणों का दान होगा, तो वो भी पॉइंट बाबा ने लिया। अंत में थोड़ा सा एक छोटे से कुछ लाइंस है, उसमें बाबा ने समय समय के ऊपर भी अटेंशन खिंचवाया और कैसे हमारे कर्म हमारे लिए दर्पण है, हमारा दर्पण है कि जिस हमारे कर्मों से हमारी पहचान होती है। कुछ एक लाइंस में बाबा ने बहुत पावरफुल कुछ पॉइंट्स हमें बताए। नेक्स्ट वाणी में सात बातें छोड़ने की और सात बातें धारण करने की बात की हुई है। तो पढ़ते जाएंगे पहली वाणी को। ये वाणी 13 March 1969 की है, प्रेम और शक्ति के गुणों की समानता। तो बाप दादा कहते हैं, आत्म अभिमानी हो, याद की यात्रा में बैठे हो, तो हर एक आत्मा को स्वयं को चेक करे, क्या मैं आत्मा अपने सत्य स्वरूप में स्थित हो परम धाम में बाबा को देख रही हूँ। स्थित करे स्वयं को इस स्थिति में। आगे।
याद की यात्रा में भी मुख्य किस गुण में स्थित हो? हम्म, अब देखो वहां पे तो सन्मुख बाप दादा बैठे हुए हैं, तो जरूर बाबा की याद में ही है। हाँ, और जब बाप दादा सन्मुख है तो सबसे मुख्य गुण क्या होता है? हाँ, अंदर क्या भावना होती है? प्रेम की। हम्म, तो बाबा ने पूछा ये कि मुख्य किस गुण में स्थित हो? याद की यात्रा में होते हुए भी मुख्य किस गुण स्वरूप हो? इस समय आपका मुख्य गुण कौन सा है? तो सभी ने अपना अपना विचार सुनाया। हम्म, पांडव भवन में हिस्ट्री हॉल आंखों के सन्मुख आए, छोटा सा संगठन है और बाप दादा एकदम हम्म, अपनेपन से अपने बच्चों से बातें कर रहे हैं, तो हर कोई अपना अपना विचार भी सुना रहा है। तो बाप दादा आगे कहते हैं, इस समय तो सभी विशेष प्रेम स्वरूप की स्थिति में हैं, लेकिन प्रेम के साथ साथ वर्तमान समय की परिस्थितियों के प्रमाण जितना ही प्रेम स्वरूप उतना ही शक्ति स्वरूप भी होना चाहिए। हम्म, तो प्रेम स्वरूप की स्थिति, लेकिन उतना ही शक्ति स्वरूप। लेकिन उसके लिए एक पॉइंट जो बाबा ने कहा जिसके ऊपर हमें अटेंशन देना है वो है वर्तमान समय की परिस्थितियों के प्रमाण। हम्म, इस पॉइंट को हम थोड़ा सा आगे लेंगे। आगे बाप दादा कहते हैं, देवियों के चित्र देखे हैं? देवियों के चित्र में मुख्य क्या विशेषता होती है? अपने चित्रों को कब ध्यान से देखा नहीं है? तो जब देवियों के चित्र बनाते हैं, काली के सिवाय बाकी जो भी देवियां हैं उनके नयन हमेशा गीले दिखाते हैं। हाँ, जरूर हर एक के सामने जो देवियां हम देखते आए हैं उनके चित्र जो हम देखते आए हैं वो जरूर आए होंगे, तो इस चीज को जरूर नोटिस भी किया होगा। हम्म, चेहरा कैसा है? प्रेम स्वरूप है और नयन गीले है। हम्म, तो प्रेम में जैसे डूबे हुए नयन दिखाते हैं। हम्म, मुख्य रूप से नयन जो है ना वो गीले दिखाते हैं, थोड़ा सा लाइन, हाँ, कि एक एक बेहद प्यार अनुभव वो आत्मा कर रही है जो भी उनके सन्मुख है उनके प्रति। तो प्रेम में जैसे डूबे हुए नयन दिखाते हैं और साथ साथ जो उनका चेहरा आदि बनाते हैं तो उनकी सूरत से ही शक्ति के संस्कार देखने में आते हैं। हम्म, लेकिन नयनों में प्रेम, दया, शीतलता देखने में आती है। हम्म, तो चेहरे पर शक्ति के संस्कार दिखाई देते हैं, तो नयनों में प्रेम, दया, शीतलता देखने में आती है। मातापन के प्रेम के संस्कार इन नयनों से दिखाई पड़ते हैं। उन्हों के ठहरने माना बैठने का ढंग व सवारी अस्त्र शस्त्र दिखाते हैं, वह शक्ति रूप प्रकट करता है। तो ऐसे ही आप शक्तियों में भी दोनों गुण समान होने चाहिए। जितना शक्ति स्वरूप उतना ही प्रेम स्वरूप। अभी तक दोनों नहीं है। कभी प्रेम की लहर में, कभी शक्ति रूप में स्थित हो रहते हो। दोनों ही साथ और समान रहे, यह है शक्तिपन की अंतिम संपूर्णता की निशानी।
ठीक है, तो अभी ये सबसे मुख्य पॉइंट जिसके आधार से वाणी को टाइटल मिला हुआ है कि प्रेम और शक्ति, इन दोनों दोनों गुणों की समानता होनी चाहिए। बाबा ने रिजल्ट क्या दिया कि दोनों की समानता नहीं है। कभी प्रेम की लहर में बच्चे आ जाते, शक्तियां आ जाती, तो कभी शक्ति के लहर में होती है, एक साथ और समान स्वरूप में नहीं स्थित रहते। तो तीन पॉइंट्स हमें इस डायलॉग से लेने हैं बाबा के जो डायरेक्शन है। तीन पॉइंट्स। एक तो वर्तमान समय की परिस्थितियों अनुसार ये जरूरी है। क्या जरूरी है कि प्रेम और शक्ति समान रूप में एक साथ अनुभव हो, वो हमारी स्थिति हो। तो क्यों बाबा ये क्यों कह रहे हैं कि वर्तमान समय की परिस्थितियों अनुसार ये होना जरूरी है? तो जो आज हम देखते हैं कि अभी के समय पर क्या है, आत्मा है ना बहुत भटक कर थक कर आई हुई है, ताकत नहीं है, हाँ, हिम्मतहीन होकर आई हुई है, हाँ, तो दिल शिकस्त होकर आई हुई है। जब वो आती है तो अनेक अनेक कमी कमजोरियां विकार आत्मा के अंदर है, बहुत सारा विकर्मों का बोझा भी आत्मा के ऊपर है, बोझल आत्माएं हमारे सन्मुख आती है। तो वो जो है जैसी है उस रीति से उनको स्वीकार कर लेना, यही एक माध्यम बनेगा उनके परिवर्तन के लिए। थोड़ा सा हम अपने से लगा कर देखें, हम बाबा के पास आए तो हम साफ सुथरे तो नहीं आए हैं, हाँ, अपने अपने विकर्मों का बोझा लेकर, अवगुण, कमी कमजोरी सारे विकार लेकर बाबा के पास आए, लेकिन बाबा ने पूर्ण रूप से हमें स्वीकार किया। क्या देखा बाबा ने? हमारा, हम जो ओरिजिनल जो आत्मा है उस स्वरूप को देखा, न कि हमारे ऊपर के दागों को। तो ये जो एक बेहद का रहम, दया है, वो जरूर जैसे बाबा ने करके दिखाया हमारे में भी होना जरूरी है, क्योंकि आत्माओं को अब हम जज नहीं कर सकते। अगर हमारा वो वाला स्वरूप होगा जहाँ पे हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो हम उनकी मदद नहीं कर पाएंगे। एक तो यहाँ पे दया, रहम, शीतलता जरूर लगेगी, स्नेह रहेगा, लगेगा, रूहानी स्नेह। लेकिन एट द सेम टाइम और क्या जरूरी है, शक्ति स्वरूपा भी, क्योंकि जैसे वो दिल शिकस्त है, हिम्मतहीन है, हाँ, थके हुए हैं, भटके हुए हैं, उस उसी समय पर उनमें बहुत सारे विकारों की प्रवेशता भी है। तो अगर हम बहुत ही ज्यादा रहम का रूप धारण कर ले तो कहा ना कहा धोखा भी खा सकते हैं, क्योंकि हमारी जो आत्मिक स्थिति है, आत्मिक दृष्टि है, रहम भाव है, हाँ, दुनियावी लोग इस चीज को एकदम से नहीं समझ पाएंगे, तो हम धोखा भी ना खाएं। तो उसके लिए शक्ति स्वरूप, तो शक्ति स्वरूप माना क्या, मेरी बुद्धि सदैव श्रीमत अनुसार चले, बाबा की याद बुद्धि में हो, ज्ञान बुद्धि में हो, और सिर्फ और श्री, सिर्फ श्रीमत के आधार से वो निर्णय दे। कभी भी भावनाओं के वश आकर कोई निर्णय न हो। माना है मेरा दिल, माना मेरा मन, मेरी भावनाएं मेरी बुद्धि के ऊपर कभी हावी न हो। तो बेहद का रहम, रूहानी स्नेह जरूर हो, क्षमा की भावना हो, लेकिन उसका एक जो एक लकीर है, कौन सी लकीर? श्रीमत के अंदर। तो ये जो है एक साथ हो और समान हो, ये कब हो सकता है? जब पावरफुल आत्मिक स्मृति हो, स्थिति हो, बाबा की याद, अपने अभी का जो समय चल रहा है उसकी स्मृति और कर्तव्य की स्मृति, समय अनुसार जो मेरा कर्तव्य, मैं कौन, हम्म, मैं बाप समान मास्टर, बाप समान मुक्ति जीवन मुक्ति दाता, गति सदगति दाता हूँ, विश्व कल्याणी हूँ। जब तक ये मेरे अंदर नहीं है तो इन दोनों का की समानता और वो दोनों साथ हो, ये नहीं हो सकता। तो वर्तमान समय के अनुसार इन दोनों को साथ में होना जरूरी है, समान होना जरूरी है। और बाबा ने कहा ये क्या है? शक्तिपन की अंतिम संपूर्णता की निशानी। माना हम समझते हैं इस चीज को, ये प्रवास है हमारा, हम्म, लेकिन जब इस स्थिति में हम स्थित है, माना मुझ आत्मा ने अपनी जो शक्ति स्वरूपा है या जो संपूर्णता है उस संपूर्णता को प्राप्त कर लिया। अगर हम बाबा को देखें, स्वयं शिव बाबा, उनमें प्रेम और शक्ति का सदैव बैलेंस है। रोज की मुरलियां हम पढ़ते हैं, कितना ना प्यार है, हम्म, प्यार से वो सींच रहे हैं। हम्म, और दूसरा क्या है, लेकिन जहाँ पे जो बताना है वो बाबा कभी छोड़ते नहीं, हर एक चीज को यथार्थ बताते हैं, राइट। तो हमारे सामने इतने सारे एग्जाम्पल्स हैं, उनको देख देख कर हमको अपने में ये धारणा जरूर करनी है। आगे बाबा कहते हैं, अभी बाप दादा को अपने बच्चों के मस्तक में क्या देखने में आता है? अपने मस्तक में देखा है, देखा है क्या है? प्रारब्ध देखते हो व वर्तमान सौभाग्य का सितारा चमकता हुआ देखते हो व और कुछ? हम्म, तो फिर से हर एक ने अपना अपना विचार सुनाया। तीनों संबंधों से ही तीनों ही बातें देखने में आती है, इसलिए आपको त्रिशूल की सौगात भेजी थी। तो जरूर तब बाबा ने सौगात दी होगी त्रिशूल की। तो बाबा ने तीन संबंध और तीन बातें कहा, तो वो क्या है? तो बाबा ने तीन बातें बाबा आगे बता रहे हैं, संबंधों को हमें जोड़ना होगा अपने चिंतन द्वारा। हम्म, तो त्रिशूल की सौगात भेजी थी, तो तीनों ही सितारे दिखाई दे रहे हैं, एक तो भविष्य का, दूसरा वर्तमान सौभाग्य का, और तीसरा जो परम धाम में आपकी आत्मा की संपूर्ण अवस्था होनी है वह आत्मा की संपूर्ण स्थिति का सितारा। तीनों ही सितारे दिखाई पड़ते हैं। तो एक है अभी का, अभी का क्या है? वर्तमान सौभाग्य, हम्म, कि कौन मुझे पढ़ा रहा है। तो टीचर रूप में हम वर्तमान को देख, देख सकते हैं, अपने सौभाग्य को देख सकते हैं। पढ़ाई पूरी करेंगे, परम धाम जाएंगे, संपूर्ण स्थिति को प्राप्त कर वहां पे स्थित हो जाएंगे, तो वो है संपूर्ण स्थिति का सितारा। तो परम धाम कौन लेके जाने वाला है? सतगुरु।
हम्म, और फिर आएँगे अपने राज्य में, तो अपनी जो आगे की प्रारब्ध है, जो बाबा ने कहा भविष्य की प्रारब्ध, तो वो वर्षे के रूप में मिल रही है। हम्म, तो वर्तमान के साथ टीचर, परम धाम के साथ सदगुरु और आने वाले भविष्य के साथ हम बाप, ये रिश्ता जोड़ सकते हैं। तो ये चिंतन का पॉइंट है, हर एक कोई इसके ऊपर जरूर चिंतन करे कि ये जो तीन मुख्य संबंध है ये इन तीन सितारों के साथ, हम्म, बातों के साथ कैसे लगते हैं। हम्म, आगे बाबा कहते हैं इन तीनों सितारों को देखते रहना। कभी-कभी सितारों के बीच बादल आ जाते हैं, कभी-कभी सितारे जगह भी बदली करते हैं, कभी टूट भी पड़ते हैं। यहाँ भी ऐसे जगह भी बदली करा करते हैं, कभी टूट टूट भी पड़ते हैं। कभी देखो तो बहुत ऊपर, कभी देखो तो बीच में, कभी देखो तो उससे भी नीचे। माना ये जो तीनों रीति से जो हमारे भाग्य है, उस वो भाग्य स्मृति में न रहने के कारण आत्माओं की स्थिति आगे नीचे ऊपर नीचे होती जाती है, वो बाबा बता रहे हैं। तो जगह भी अभी बदली नहीं करनी चाहिए, अगर बदली करो तो भी भल आगे बढ़ो, नीचे नहीं उतरो। अविनाशी संपूर्ण स्थिति में सदैव चढ़ते रहो, ऐसा सितारा बनना है। टूटने की तो यह बात ही नहीं। माना ज्ञान से खिसक जाए ये कभी न हो, बाबा का हाथ छोड़ दे ये कभी न हो, और नहीं जहां आज हूँ उससे नीचे में आओ, बिल्कुल नहीं। बाबा कहते हैं जाग जगह बदली भी करनी है ना इन सितारों को, तो आगे ही बढ़ो। हम्म? लेकिन उसके लिए विधि क्या बताई, वर्तमान परमधाम और भविष्य का अपने भाग्य सौभाग्य की स्मृतियां सिमरन करते रहो। हम्म? तो टूटने की तो यह बात ही नहीं, सभी अच्छे पुरुषार्थी बैठे हुए हैं, बाकी जगह बदली करने की आदत को मिटाना है। माना आज स्थिति ऐसी कल वैसी, बाबा कहते हैं ये नहीं करना, अगर बदली करनी है जगह तो आगे बढ़ो। हम्म? फिर आगे बाप दादा के सन्मुख कुमारियां बैठी हुई है, तो बाबा उनसे बात कर रहे हैं। कुमारियों की रिजल्ट कैसी है, आप अपनी रिजल्ट क्या समझती हो, विशेष किस बात में उन्नति समझती हो? तो हर एक ने अपना सुनाया। याद में याद, याद की यात्रा में कमी है, इसलिए इतनी महसूसता नहीं होती। अमृत वेले याद का इतना अनुभव नहीं होता है, इसलिए जैसे साकार में यहाँ बाहर खुली हवा में भी, में सैर भी कराते थे, लक्ष्य भी देते थे, योग का अनुभव भी कराते थे। इसी रीति जो कुमारियों के निमित्त टीचर्स है वह उनको आधा घंटा एकांत में सैर करावे। जैसे शुरू में तुम अलग-अलग जाकर बैठते थे, सागर के किनारे कोई कहा, कोई कहा, कोई कहा जाकर बैठते थे, ऐसी प्रैक्टिस करा।
छतें तो यहाँ बहुत बड़ी बड़ी है। फिर शाम के समय भी सात से साढ़े सात तक यह समय विशेष अच्छा होता है। जैसे अमृत वेले का सतोगुनी टाइम होता है, वैसे यह शाम का टाइम भी सतोगुनी है। सैर पर भी इसी टाइम निकलते हैं। उसी समय संगठन में योग कराओ और बीच बीच में अव्यक्ति रूप से बोलते रहो। कोई का बुद्धि योग यहाँ वहाँ होगा तो फिर अटेंशन खींचेगा। योग की सब्जेक्ट में बहुत कमी है। हम्म, तो बाप दादा ने उनको रिजल्ट पूछा, लेकिन रिजल्ट खुद ही बताया कि अनुभव की कमी है। तो बाबा ने क्या कहा, अगर एक बैठ, एक जगह बैठकर अगर सुस्ती आती है, मन बुद्धि भटकता है, तो सैर कर कर भी कर सकते हैं, जैसे साकार में बाबा कराते थे। हम्म, और नुमा शाम के लिए क्या कहा, करना ही है। और विशेष सात से साढ़े सात का जो समय है अमृत वेले समान सतोगुनी है। हम्म, तो वहां पे संगठन में योग जरूर करना है। और, और एक जो बाबा ने डायरेक्शन दिया कि कोई बीच बीच में अव्यक्ति रूप में योग युक्त स्थिति में कुछ ना कुछ डायरेक्शंस देते रहे, जो आत्माओं की अगर मन बुद्धि भटक रही है तो अटेंशन उनका खींचेगा योग के तरफ। हम्म, तो योग के सब्जेक्ट में बहुत कमी है। भाषण करना, प्रदर्शनी में समझाना, यह तो आजकल के स्कूलों की कुमारियों को एक सप्ताह ट्रेनिंग दे दो तो बहुत अच्छा समझा लेंगी, लेकिन यह तो जीवन में अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करना है, करना है ना। तो उस समय ऐसे समझो कि जैसे कि बाप दादा के निमंत्रण पर जा रहे हैं, जैसे बाप दादा सैर करने आते हैं, वैसे बुद्धि योग बल से तुम सैर कर सकती हो। जब याद की यात्रा का अनुभव करेंगे तो अव्यक्त स्थिति का प्रभाव आपके नयनों से, चलन से प्रत्यक्ष देखने में आएगा। फिर उन्होंने माला बनवाएंगे, जैसे शुरू में आप खुद माला बनाती थी ना। हम्म, तो वाणी की सेवा तो बाबा कह रहे कोई भी करेगा, थोड़ा सा ट्रेनिंग दो हर कोई करेगा, लेकिन अपनी स्थिति द्वारा सेवा करना उसके लिए हम्म, योग की यात्रा का, हाँ, या याद की यात्रा का अच्छा अनुभव आत्मा में हो। हाँ, कल भी जैसे बाबा ने मुरली में साकार वाणी में कहा ना कि तुम कौन हो, योग बल की सेना, है ना। तो योग का बल मुझे आत्मा में जमा हो, जब वो अव्यक्त स्थिति का अनुभव आत्मा में जमा होता जाएगा तो आप ही उसका प्रभाव नयनों द्वारा चलन से प्रत्यक्ष दिखाई देगा। तो बाबा ने ये लक्ष्य दिया उस और उसके लिए विशेष अमृत वेला और नुमा शाम के ऊपर अटेंशन खिंचवाया है। आगे इस ग्रुप को उमंग उत्साह अच्छा है। बाकी एक बात खास ध्यान में रखनी है कि एक दो के संस्कारों को जान करके एक दो के स्नेह में एक दो से बिल्कुल मिलजुल कर रहना है। जैसे कोई से विशेष स्नेह होता है तो उनसे कितना मिक्स हो जाते हैं, ऐसे ही सभी को एक दो में मिक्स होना चाहिए। जब कुमारियां ऐसा शो करके दिखाएंगी तब फिर और भी कुमारियां सर्विस करने के निमित्त बनेंगी, और जो निमित्त बनता है।
उसको उसका फल, उनको उसका फल भी मिल जाता है। आप शोकेस हो अनेक कुमारियों को उमंग, उत्साह और उन्नति में लाने की। हम्म, हमारा चेहरा, हमारी चलन, जो हम हर एक प्रकार, देखो जब संगठन है हर एक के अपने अपने स्वभाव संस्कार हैं, लेकिन उनको समझते हुए स्वयं को मोल करते जाएंगे, मिलजुल कर रहेंगे और आपसी स्नेह से, जबरदस्ती नहीं, हम्म, आपसी आंतरिक स्नेह, जो पहला पॉइंट था प्रेम और शक्ति का बैलेंस, साथ हो समान हो, तो जितना वो एक रहम अंदर होगा, कभी कुछ भी कमी कमजोरी दिखाई दे रही है फिर भी तो वो दाग ही है ना, ओरिजिनली तो आत्मा कितनी सुंदर है, मेरी ही है, आत्मा भाई है ना। तो ये जब बेहद का एक रहम, दया की भावना कि उसको मुझे हाथ देना है और गिराना नहीं है, ये सारे जो बाबा हमें हमेशा एक डायरेक्शंस देते हैं कि कैसे हमें शुभ भावना, कल्याण की भावना, शुद्ध भावना औरों के प्रति रखनी है। जब ये रखते चलेंगे तो ही हर एक के साथ हम मिलजुल कर आपसी स्नेह से चलेंगे, और जितना हम ये करते जाएंगे उतना अनेक आत्माएं बाबा से जुड़ती भी जाएंगी और न कि सिर्फ जुड़ेंगी, बाबा की सेवा के लिए भी निमित्त बनती जाएंगी। तो जितना ही उमंग में साकार निराकार दोनों ने मिलकर यह प्रोग्राम बनाया है, उतना ही उसका उजुरू दिख, उजूरा दिखाना है। कई कुमारियों की उन्नति के निमित्त बन सकती हो, अपने हम जिन्स को गिरने से बचा सकती हो। कुमारियों के साथ बाप दादा का काफी स्नेह है, क्योंकि बाप दादा परम पवित्र है और कुमारियां भी पवित्र है, तो पवित्रता पवित्रता को खींचती है। वर्तमान समय मुख्य विशेषता यही चाहिए। हर एक महारथी का फर्ज है अपना गुण औरों में भरना। हम्म, तो कुमारियों को डायरेक्शन दिया कि कैसे तुम्हें चलना है और अपने चेहरे चलन से सेवा करनी है। साथ में ही जो बड़े हैं, हाँ बाबा क्या कह रहे हैं कि जो आप कर रहे हो ऑलरेडी, अभी इन बच्चों को आपको सिखाना है। तो क्या है फर्ज हर एक महारथी का? अपना गुण औरों में भरना। जैसे ज्ञान का दान देना होता है, वैसे गुणों का भी दान करना चाहिए। जैसे ज्ञान रत्नों का दान करते हो इसलिए महारथी कहलाए जाते हो, वैसे गुणों का दान भी बहुत बड़ा दान है। ज्ञान देना तो सहज है, गुणों का दान देना इसमें जरा मेहनत है। हाँ, क्योंकि ज्ञान का दान थोड़ा सा मेमोरी अच्छी हो, बुद्धि अच्छी हो तो समझेंगे, अच्छे से याद रखकर बोलेंगे। विशेषता है ये बाबा ने भरी हुई, तो वो तो बहुत सहज बात है। लेकिन मेरे कर्मों से, मेरे व्यवहार से, चलन से औरों को गुणों का दान हो, उसके लिए वो गुण मेरे अंदर संस्कार के रूप में हो, मैं उनका स्वरूप हो, हो, होना, होनी चाहिए, तो ही तो मेरे कर्मों में बहुत सहज रीति से वो आते जाएंगे, जिनको देख कर, अनुभव कर आत्माएं प्रेरणा ले अपने को भी परिवर्तन करेंगे। तो इसीलिए बाबा ने कहा इसमें जरा मेहनत है। क्यों मेहनत? क्योंकि मुझे अपने ऊपर काम करना है।
है ना? तो कर्मों तक वो आए हम्म, तो गुणों का दान करने में सभी महारथियों में नंबर वन कौन है? जनक। हाँ दादी जानकी जी को बाबा ने याद किया। तो यह गुण उसमें विशेष है। तो एक दो से यह गुण उठाना चाहिए। हम्म, तो हम गुणों का दान करें हम्म, और जो भी मुझमें विशेषता है वो विशेषता औरों में आए उनको भी मैं योग्य बनाऊं इसके ऊपर भी अटेंशन हो। आगे आबू म्यूजियम की तैयारी के बारे में बाप दादा बोले दूरांदेशी और विशाल बुद्धिबन म्यूजियम तैयार करना है। पहले ही भविष्य को सोच समय को सफल करने का गुण धारण करना है और टाइम पर तैयार भी करना है। जल्दी भी हो और संपूर्ण भी हो तो कमाल है। अगर कोई भी कमी रही तो उस कमी की तरफ सभी की नजर जाएगी। ऐसी कमी न हो, सभी के मुख से कमाल है ऐसा निकलना चाहिए। सारा दैवी परिवार आपका चेहरा म्यूजियम के दर्पण में देखेंगे। तो यहाँ पे बाबा ने समय के तरफ अटेंशन कि जो आगे का आने वाला समय है उस उसके कारण ये सेवा है। म्यूजियम से जो समय था कि आत्माएं आकर कुछ देखे और अनुभव करे और फिर आए बाबा के साथ पास, तो उसके लिए म्यूजियम तैयार करना है। तो समय पर भी तैयार हो, आने वाले समय को देखते हुए जो कार्य लिया है वो समय पर तैयार भी हो और परिपूर्ण भी हो, संपूर्ण भी हो, कमी न रहो कहीं। तो इस रीति से जब हम कर्म करते हैं तो उस वो कर्म जैसे कि मेरे लिए वो दर्पण बन जाता है। अच्छा, आगे एक छोटी सी वाणी है बीस तारीख की, बीस मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर की। सात बातें छोड़ो और सात बातें धारण करो। सभी किस स्मृति में बैठे हैं, किस देश में बैठे हैं? व्यक्त देश में है व अव्यक्त देश में? अव्यक्त को व्यक्त में लाया है और तुम अव्यक्त हुए हो। अभी की मुलाकात कहाँ कर रहे हो? अव्यक्त को व्यक्त देश में निमंत्रण दिया था तो अव्यक्त बाप दादा व्यक्त देश में अव्यक्त रूप से मुलाकात कर रहे हैं। हम्म, बाबा क्या है? अव्यक्त बाप दादा अभी आए हुए हैं व्यक्त देश में, लेकिन बाबा की स्थिति अव्यक्त स्थिति ही है, तो अव्यक्त रूप में ही मुलाकात बच्चों के साथ कर रहे हैं। तो अव्यक्त रूप को व्यक्त में लाने के लिए कितना समय चाहिए? हम्म, तो बच्चों ने कहा अभी तैयारी है, पुरुषार्थ चल रहा है। बाबा ने आगे पूछा कितने समय की आवश्यकता है? संपूर्ण स्थिति को इस साकार रूप में लाने के लिए कितना समय चाहिए? दर्पण में देख तो सकते हो ना, संपूर्ण स्थिति का चित्र साकार में देखा है। साकार तन जो था वह संपूर्ण कर्मातीत स्थिति नहीं थी, उसकी भेंट में बताओ। उन जैसा तो बनना ही है, गुणों को ही धारण करना है। तो उनके अंतिम स्थिति और अपने वर्तमान स्थिति में फर्क कितना फर्क समझते हो? उसके लिए कितना समय चाहिए? साकार का सबूत तो इन आंखों से देखा। उनके हर गुण हर कर्म को अपने कर्म और वाणी से भेंट करो तो मालूम पड़ जाएगा। अभी समय के हिसाब से 25% से भी बहुत, 25% भी बहुत है।
समय पुरुषार्थ का बहुत कम है, इसलिए जैसे याद का चार्ट रखते हो, साथ साथ अब यह भी चार्ट रखना चाहिए। साकार जो कर्म कर रहे थे, जो स्थिति, जो स्मृति थी, उन सभी से भेंट करनी है। तो क्या चार्ट बताया? ब्रह्मा बाबा की जो अंतिम कर्मातीत अवस्था थी, हाँ बुक्स है बने हुए, वहां पे हम ये सब पढ़ सकते हैं, है ना। तो वो जो स्थिति थी उनके साथ हमारे संकल्प, स्मृति, बोल, कर्म, हर एक को हमें चेक करना है और वो चार्ट रखना है कि उस उनमें कितनी समानता आई है। हम्म, आगे आज कुमारियों का इम्तिहान लेते हैं। सभी जो पुरुषार्थ कर रहे हैं उस उसमें मुख्य सात बातें धारण करनी है और सात बातें छोड़नी है, वह कौन से? तो हर एक कुमारी ने अपना अपना सुनाया। छोड़ने का तो सभी को सुनाते हो। पांच विकार और उनके साथ छठा है आलस्य, सातवां है भय। यह भय भी बड़ा विकार है। शक्तियों का मुख्य गुण है ही निर्भय, इसलिए भय को भी छोड़ना है। अच्छा, तो ये तो हो गए सात पॉइंट्स। पांच विकार, काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार, आलस्य छठा विकार और सातवां है भय, इनको हमें छोड़ना है। अच्छा, अब धारण क्या करना है? अपने स्वरूप को जानना, तो स्वरूप, स्वधर्म, स्वदेश, सुकर्म, स्वलक्ष्य, स्वलक्षण और स्वदर्शन चक्रधारी बनना है। यह सात बातें धारण करनी है। क्या क्या धारण करना? मुझ आत्मा का जो सत्य स्वरूप है, बिंदु, ज्योतिर्बिंदु, तो उसको धारण करना, हमारा निरंतर उसके स्वरूप में स्थित हो जाना। हम्म, देह के भान में नहीं, स्वयं के सत्य स्वरूप के भान में मैं आत्मा रहूं, तो इसे धारण करना। स्वधर्म, मुझ आत्मा के जो स्वधर्म है, सात गुण है, मैं आत्मा निरंतर उनका ही अनुभव करती रहूं और मेरे द्वारा वही अभिव्यक्त हो। हम्म, तीसरा स्वदेश, परम धाम की स्मृति में कहाँ से आई हूँ और कहाँ अब मुझे जाना है, तो उस परम धाम के बेहदपन का, मुक्ति की अवस्था का, शांति का, पवित्रता का अनुभव मेरा निरंतर चले। सुकर्म, हम्म, परमात्मा श्रीमत अनुसार ही मेरा हर एक कर्म होता चले, इसको मुझे धारण करना है, माना शक्ति स्वरूप बन जाना है। स्वलक्ष्य, समय अनुसार बाबा ने जो मुझे लक्ष्य संपन्नता का दिया हुआ है, उस संपन्नता की स्थिति को मुझे संपूर्ण रीति प्राप्त करना है, तो लक्ष्य को भी न भूले। और स्वलक्षण, लक्ष्य के अनुसार लक्षण आत्मा धारण करते चले। और आगे स्वदर्शन चक्रधारी बनना है, माना निरंतर मेरा ध्यान अपनी स्थिति के ऊपर हो, अब मेरे अंदर क्या चल रहा है, और उसी के साथ ही साथ समय की स्मृति, ये समय कौन सा है और समय अनुसार अब मुझे क्या करना है। हम्म, तो ये सात बातें धारण करनी है। इनको धारण करने से क्या बनेंगे? शीतला देवी। काली नहीं बनना है, अभी शीतला देवी बनना है। काली बनना है विकारों के ऊपर, असुरों के सामने काली बनना है, लेकिन अपने ब्राह्मण कुल में शीतला बनना है। अच्छा, ओम शांति।
तो दोनों वाणियों से अगर सार हम ले तो इन सात सात बातों को छोड़कर सात बातों को धारण करेंगे तो आत्मा प्रेम और शक्ति को साथ ही साथ में समानता से जीवन में धारण कर पाएँगी, बची रहेंगी, अनेकों को बचाने के निमित्त बनेंगी। अमृत वेला और नुमा शाम पर विशेष अटेंशन, वर्तमान और भविष्य के सौभाग्य की स्मृति और समय की स्मृति बुद्धि में हो, मेरे कर्म ऐसे हो जो मेरे लिए दर्पण का काम करे और गुणों के दान करने पर अटेंशन रखना है। तो मुख्य पॉइंट्स ये आज के दोनों वाणियों में थे। अच्छा, ओम शांति।
जी ओम शांति। बहुत अच्छा। जैसे आज देखो मधुबन में भी आपने सुना होगा कि कुमारियों की भट्टी चालू है। सॉरी, कुमारों का माना 600 और 700 कुमारी आई है कन्या ट्रेनिंग के लिए। तो आज मुरली भी उसी प्रमाण चालू है। कितनी अच्छी बात है देखा। तो अभी हम एक मिनट साइलेंस रखेंगे। ओम शांति। आज क्या कहा बाबा ने बता सकते हैं कि आज की मेन वाणी में बाबा ने क्या क्या कहा? सात बातें छोड़ना है, सात बातें धारण करना है। कौन से क्या क्या धारण करना है, क्या छोड़ना है।
ओम शांति भाई जी।
जी।
जी भाई जी, आपने पूछा कि सात बातें कौन सी छोड़नी और सात बातें कौन सी धारण करनी है जो बाबा ने हमें बताई। सात बातें छोड़ने के लिए बाबा ने कहा कि पाँच विकार, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार और साथ में भय और आलस्य। और जो सात बातें धारण करनी है वो स्वरूप, स्वधर्म, स्वदेश, स्वकर्म, स्वलक्ष्य, स्वलक्षण और स्वदर्शन चक्रधारी बनना। बाबा ने कहा ये सात बातें सभी ने अपने जीवन में धारण करनी है। ओम शांति।
जी और किसी कोई बात अच्छी लगी बताना, क्योंकि समय कम होता है ना, इसके लिए थोड़ा जल्दी जल्दी बताना। देखो आप अपना मुख खोलेंगे तभी बा, बाबा ने आज के साकार मुरली में भी कहा ना कि मुख खोलना है। मुख खोलना माना ज्ञान बताना। कोई भी बात आपको अच्छी लगे ना बताना, क्योंकि अव्यक्त मुरली का हमारा क्लब है। ये देखो ये हम ब्रेकआउट रूम भी किस लिए करते हैं कि एक दूसरे बात करे, क्योंकि अगर चार दोन बात करे बाकी सब म्यूट पर जाए तो अच्छा नहीं लगता ना। इसलिए लेफ्ट हैंड साइड पर अपना माइक है, उसको अनम्यूट करना और बोलने का। जी बोलिए।
ओम शांति जी। भाई जी, अभी तक जैसे हम लोगों ने जो विकार सुने थे, पाँच विकार, हाँ, लेकिन उसके बाद आज बाबा ने हमें फिर से एक बार हमें रिमाइंड कराया कि पाँच मुख्य के अलावा एक आलस्य और एक भय, ये भी मुख्य दो विकारों में ही आ गए। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जो आलस्य है वो सभी विकारों की जड़ है, क्योंकि जब तक आलस्य होगा तो बाकी जो विकार हैं वो ऑटोमेटिक हमारे अंदर रहेंगे, या फिर ये बाकी सब विकार हैं तो आलस्य जो है उसमें एक मिड में है। क्योंकि मैंने ये मतलब पर्सनली फील किया है कि यदि हमारे अंदर वो विकार समाहित होते हैं तो आलस्य जैसे फ्री में आता ही है वो सभी के साथ। और उसके साथ साथ भय के लिए भी आज बाबा ने बोला। फिर बाबा ने जो सात विकार है, लेकिन हमें सात क्या धारण करना है इसका भी अटेंशन खिंचवाया। अर्थात ये तो छोड़ना है लेकिन पकड़ना क्या है, तो साथ साथ का जो बाबा ने हमें कॉम्बिनेशन बताया, सुदर्शन, हमारा सुलक्ष्य क्या है, वो जो अगर लक्ष्य हमारे सामने होगा तो ही हम उस लक्ष्य तक पहुँच पाएँगे। सुकर्म, लेकिन अभी हमें संगम पे क्या करना है, इसके लिए भी बाबा ने हमारे अटेंशन खिंचवाया। ओम शांति।
ओम शांति भाई जी। ओम शांति भाई जी।
जी बोलिए। बोलिए बोलिए।
हाँ, शीतला देवी बनना है ऐसे बाबा ने कहा है, विकारों के ऊपर।
जी।
नेक्स्ट जी और मेघा बहन जी बोलिए।
ओके।
ओम शांति भाई जी।
जी।
जी जी जी।
हाँ जी, जैसे बाबा ने भाई जी आज ये बताया कि जैसे ज्ञान का दान करते हो वैसे अब गुणों का भी दान करना है। बाबा ने कहा कि ज्ञान का दान करना तो बहुत आसान है, लेकिन गुणों का दान करना इसमें थोड़ी मेहनत है। और इसमें फिर बाबा ने आज जानकी दादी को भी याद किया कि जैसे दादी गुणों का दान करते हैं वैसे हमें भी वैसा बनना है। और बाबा ने एक बात ये भी बताई कि अब ब्रह्मा बाबा के जो साकार कर्म थे, जैसे बाबा ने कहा याद का चार्ट रखते हो, वैसे अब ब्रह्मा बाबा के हर कर्म से हमें वो करना है, हमें भी अपना कर्म वैसा हर कर्म ब्रह्मा बाबा के कर्म जैसा बनाना है, जैसे ब्रह्मा बाबा के साकार में जो कर्म थे। तो बाबा ने कहा कि विकारों के ऊपर काली बनना है और असुरों के सामने काली बनना है, लेकिन अपने ब्राह्मण परिवार में शीतला देवी बनना है। ओम शांति भाई जी।
जी।
ओम शांति भाई जी। बाबा ने जो पहली मुरली चलाई तो प्रेम और शक्ति के गुणों के समानता को बताया कि हमारा जो प्रेम स्वरूप है और शक्ति स्वरूप दोनों समान होना चाहिए। ये नहीं कि प्रेम ज्यादा हो तो शक्ति कम हो। तो इसके लिए बाबा ने बताया है कि जैसे देवियों के चित्र होते हैं उसमें जो उनके नयन होते हैं वो हमेशा गीले, प्रेम में डूबे हुए और उनके चेहरे वो भी प्रेम स्वरूप होता है और जो उनकी सूरत होती है वो शक्ति के संस्कार है। तो हमेशा नैनों में प्रेम, दया और शीतलता और जो उनका नैन है उसमें प्रेम के संस्कार दोनों का कॉम्बिनेशन दिखाया है। क्योंकि वर्तमान समय में जो परिस्थिति अनुसार है, अगर किसी भी आत्मा के अंदर कमी, कमजोरी या विकारों से भरपूर हुए तो जैसे बाबा के संस्कार थे वो बाबा उनको, बाबा के संस्कार नहीं, सॉरी, बाबा उन्हीं कमजोरियों से उनको अपनाते थे। ऐसे ही बाबा ने कहा है कि अगर कोई भी आत्मा जब आएगी तो उनके कमी, कमजोरी, विकारों को ना देख के आपको भी उनको अपनाना है उनके, और उसके लिए बेहद के रहम भावना होनी चाहिए, दया, शीतलता और रूहानी स्नेह। लेकिन ये इतना भी रहम नहीं कि कोई अत्यधिक रहम नहीं करना ताकि कोई धोखा दे। इसके लिए शक्ति स्वरूप होना बहुत जरूरी है। ओम शांति।
जी।
ओम शांति भाई जी।
आप बोलिए।
मुझे वो सात बातें छोड़ो और सात बातें धारण करो को मनन करने में बहुत अच्छा लग रहा है। जो सात बातें मुझे धारण करनी है उसमें है स्वरूप रहना, आत्मिक स्थिति में रहना है, स्वधर्म शांति में रहना है, अपने स्वदेश को सदा याद करते रहना है, हमेशा अच्छे कर्म करने हैं और अपने स्वलक्ष्य को बुद्धि में रखकर अपने लक्षणों को आ, सारे दिन मनन चिंतन में रखना है कि मेरे क्या लक्षण होने चाहिए इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। और सारा दिन स्वदर्शन चक्रधारी बनकर बाबा की याद में और अपने स्वरूप की याद में रहना है। अगर ये सारी बातें सारा दिन चलती रहे तो बाबा कभी भूलेगा ही नहीं। और सात अवगुण हैं जो अपने आप ही समाप्त हो जाएँगे। पहले पाँच विकार तो फिर भी बहुत हद तक खत्म हो गए हैं, लेकिन भय और अलबेलापन अभी तक भी है, उसको खत्म करना बहुत जरूरी है। ओम शांति।
जी देखो कि बाबा की मुरली जो है ना बहुत बहुत डीप है। भले हमें दिखने में बहुत छोटी दिखती है लेकिन बहुत डीप है। तो इसको आप दोबारा पढ़ना और फिर से इसका स्टडी करना।
भाई जी शक्ति स्वरूप बाबा ने बोला, इसको आप थोड़ा सा और विस्तार में समझाएँगे कि कैसे हम शक्ति स्वरूप प्रेम स्वरूप के साथ रहना है।
जी मीना। जी बहुत अच्छा है। एक्चुअली कई बार हम क्या होते हैं कि केवल प्यार में होते हैं ना तो मजबूर हो जाते हैं। एक होता है ना केवल प्यार करना, प्यार करना, प्यार में रहना, लेकिन दोनों बातों की जरूरत है, प्यार भी चाहिए और शक्ति भी चाहिए। शक्ति का मतलब क्या है, बाबा कल भी बाबा ने कहा ना कि जब जब बालक बनना चाहिए बालक बनकर स्वीकार करो और मालिक बनने के समय मालिक बनो। जैसे आप सेंटर के बहने भी देखते हैं कि कितना प्यार करती है, और जब कोई ए, उनका कुछ होता है ना, समझ लो कुछ निर्णय लेना होता है या कुछ, कई बार होता है ना कि कुछ अनुशासन है, बाबा कई बार बोलते हैं ना कि ब्राह्मणों की मर्यादा के कुछ बाहर जा रहे हैं, तो तुरंत बोल बोलती है कि नहीं ये नहीं होना चाहिए, वरना शक्ति स्वरूप रहना चाहिए। इसलिए तो देखो कि हमारा वर्णन क्या है कि जब चाहे काली का वर्णन, ये सब क्या है शक्ति रूप माना क्या, जब अगर मर्यादा के बाहर जा रहे हैं ब्राह्मणों की, तब हमें शक्ति स्वरूप बनना है और अब बाकी टाइम पे प्यार स्वरूप रहना है। ऐसा भी हम उसको यूज कर सकते हैं। बाकी भी थोड़ा बता सकते हैं इसके बारे में।
तो इसका चिंतन करना, कैसे कैसे हमें ये करना है, क्या करना है। देखो जिधर प्यार देना है उधर प्यार देना। छोटे बच्चों को अगर सदा प्यार देते रहेंगे तो हम क्या बोलते हैं, अरे कितना प्यार से लाड़ पार किया है, इसलिए वो आपको कुछ सुन, सुनता नहीं। तो उस, उसको थोड़ा सा प्यार के साथ साथ शक्ति भी बनकर कुछ बोलना पड़ता है।
शक्ति को प्रैक्टिकली क्या कहेंगे?
ये आज भाई बाबा ने आज अमृत वेले के ऊपर और नुमा शाम के ऊपर भी ध्यान खिंचवाया कि जैसे अमृत वेले का टाइम सतोगुणी है, वैसे ही नुमा शाम का जो टाइम है वो भी बाबा ने कहा कि सतोगुणी है। इस बार विशेष बताया कि सात से साढ़े सात का जो समय है वो बहुत ही सतोगुणी है।
जी।
ओम शांति भाई जी। हेलो।
जी।
जी एक बात पूछनी थी, इसमें त्रिशूल सौगात भेजी है जो बाबा ने बताया है।
जी। शक्ति स्वरूप को प्रैक्टिकल
हेलो। हेलो।
शक्ति स्वरूप को प्रैक्टिकल।
हम सभी मेन रूम में आए हैं तो एक मिनट साइलेंस रखेंगे। जी। तो आज का होमवर्क भी हम क्या लेंगे, जैसे कन्याओं के लिए बाबा ने बताया ना कि याद की यात्रा में कमी है, तो इसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे अपने आप से और कैसी याद की यात्रा बढ़ानी है। बाबा ने कुछ विधियां भी बताई कि चलते फिरते याद करो, खुली हवा में सैर करो। तो ऐसे हम क्या करेंगे, एकांत में बैठो, कुछ भी करो, ऐसे नहीं कि हमें इस विधि से ही करना है, आपको जो विधि अच्छी लगती है उस विधि को करना है, लेकिन याद की यात्रा को कैसे बढ़ाए, इस टॉपिक के ऊपर थोड़ा अपने आप को मनन करना और इसके ऊपर प्रैक्टिकल में कल क्या करना है, तो कल सैटरडे है तो कल के पूरा दिन थोड़ा सा याद की यात्रा के ऊपर लक्ष्य देकर उसको बढ़ाना, जो याद है उसके और बढ़ाना है, कम से कम आधा घंटा या एक घंटा तो बढ़ाना है, ये हम लक्ष्य रखते हैं। और दूसरा क्या है, प्रेम और शक्ति, इसका बैलेंस कैसे रखें, इसके ऊपर भी चिंतन करना, ठीक है ना। और तो कल दो ही होमवर्क देते हैं, शक्ति और प्रेम का बैलेंस। कुछ लिखना है कि जहाँ प्रेम चाहे वह प्रेम, जहाँ शक्ति का यूज करना चाहिए वहाँ शक्ति का यूज करेंगे, ठीक है। अभी कल तो वैसे तो बफर डे है, लेकिन हमारे आधी मुरली जो रही हुई है वो हम कल पढ़ेंगे, और बाकी तो थोड़ा टाइम हम जो भी आपको हो इस वाणी में पिछले स्टार्टिंग से कुछ अगर आपके मन में कुछ क्वेश्चन होंगे तो आप थोड़ा सा लिखना, और कल के दिन हम क्या करेंगे उसके ऊपर जो भी हमारे को होस्ट या होस्ट है वो एक एक रूम में जाकर उसको थोड़ा सा विस्तार में बताएंगे। इसलिए कल क्या करना कि हर एक अपना क्वेश्चन लिख के लाना, या तो कुछ आप अंडरलाइन करना कि कल मुझे पूरा वाणी का, ऐसे नहीं कि कल के वाणी का, एक वीक में जो जो भी पढ़ा है उसके ऊपर कल हम थोड़ा ब्रीफ डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अभी एक मिनट साइलेंस करके जो पुराने हैं वो तो थोड़ा लीव कर सकते हैं, और जो थोड़ा से नए हैं ज्ञान में और जिनको मुरली का थोड़ा सा और गहराई से करना है उसको, उसके ऊपर हम 10 मिनट डिस्कशन करते हैं, ठीक है। एक मिनट साइलेंस के बाद अपना हैंड रेज करना, तो एक एक को अनम्यूट करके हम उनको क्वेश्चन बता देंगे आंसर, ठीक है। ओम शांति। जो क्वेश्चन है अगर किसी को तो बताना तुरंत।
भाई जी ओम शांति। ये कहाँ से प्रसार हो रहा है? मैं अभी नया हूँ ना, मेरे पता नहीं।
जी, ये हर रोज शाम को या सुबह क्लास होते हैं, 9 बजे शाम को चलते हैं, सुबह 5 बजे चलती है। तो आप डेली ज्वाइन करना तो आपको समझ में आ जाएगा। 69 के अव्यक्त मुरली के ऊपर चिंतन चल रहा है, है ना, ज्ञान का चलता चल रहा है,
जी ये दिल्ली से है कि माउंट आबू से है?
ठीक।
जी, ये बेहद का संगठन है, केवल आप जुड़ते रहना। ये स्पार्क विंग की तरफ से ये सब हम ज्वाइन होते हैं। इसका प्रोजेक्ट प्रपोजल संडे को भी भेजा जाएगा, आप एक बार पढ़ना, उसमें डिटेल में सब कुछ बातें लिखी है।
ओम शांति भाई जी, याद की यात्रा आधा घंटा कैसे बढ़ाएँ ज्यादा?
इसके ऊपर तो चिंतन करने के लिए बोला है। देखो ये चिंतन बाबा क्यों, बाबा क्यों बताते हैं, आप खुद इसके बारे में चिंतन करना, आपको समझ में आ जाएगा कैसे बढ़ाना है। पर बाबा ने खुद अपनी विधियाँ भी बताई है। एकांत में बैठो, थोड़ा सा अगर आपके इधर बगीचा है तो बगीचा में जाकर बैठो, या तो अव्यक्त मुरली आपने पढ़ी है तो उसको चिंतन करो कि आज बाबा ने सात बातें कौन सी बताई, बाबा के से रो ध्यान करो। कितनी अच्छी अच्छी विधियाँ हैं। आज बाबा ने वरदान में क्या कहा है कि बाबा का हाथ और साथ, उसके ऊपर चिंतन करना, ठीक है ना।
भाई जी पहले ये सारा याद करना पड़ेगा तभी चिंतन कर सकेंगे ना।
कोई बताएँगे? क्योंकि क्या होता है जनरली कि जितना चिंतन को बढ़ाते रहेंगे उतना बाबा के आगे मुरली हम सुनेंगे कि चिंतन का आनंद अलग है और योग का आनंद अलग है। तो जितना हम चिंतन करेंगे ना उतना योग ऑटोमेटिक लगता रहेगा। इसके लिए बाबा कहते हैं ना, पहले चिंतन करो फिर मगन अवस्था ऑटोमेटिक आ जाएगी। जी विजया लक्ष्मी।
ओम शांति भाई जी। आ, मुझे ये थोड़ा प्रैक्टिकली जैसे हम अ, ज्ञान रत्नों को ज्ञान अ, दान करते हैं जितना सहज रीति से, ऐसे गुणों का दान प्रैक्टिकली कैसे करना है? एक तो चेहरे से हर्षित मुख स्माइल, उसके अलावा कुछ युक्ति है तो बता सकते।
हम्म, जी कोई बताएँगे? कोई बताएँगे? देखो इसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। पद्मा बहन जी आप बताना।
हाँ जी भाई जी। सो बाबा ने हमें जो जो ज्ञान के पॉइंट दिया ना, उसको हमें डीप रियलाइज करना है। सो मेरे में कमी क्या है, उस एक को पकड़ के उसको जब हम विचार सागर मंथन करके हमें उसका महसूसता होती है ना, सो अपने आप धारण हो जाती है। और जितना हम बाबा के याद में रहते हैं, आत्मिक स्थिति में स्थित हो रहते हैं, तब हमारा बुद्धि भी स्वच्छ बनती जाती है, तब धारणा भी इजी हो जाती है। ओम शांति।
जी तारा बहन जी, जो भी है अपना माइक अनम्यूट करके बोल सकते हैं।
ओम शांति। अ, तीन सितारे के बारे में हमें थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देंगे, मुझे समझ नहीं आया।
जी कोई बताएँगे? क्योंकि बहुत सिंपल है। बाबा ने सितारों के एग्जाम्पल बाबा हर वक्त क्यों देते थे?
हम्म।
क्योंकि सितारा कैसे?
ओम शांति।
जी बोलिए।
बाबा ने बताया कि इस सितारों का बताया, तीन सितारों का, कि वर्तमान में सौभाग्य का सितारा, तो ये टीचर रूप में हमें शिक्षा देते हैं जिससे कि हमारे सौभाग्य का सितारा जो है वो चमकता जाता है। फिर उसके बाद भविष्य का सितारा, भविष्य में हमें वर्षा मिलता है, तो वर्षा कौन देता है? बाबा देते हैं, पिता देते हैं हमारे, तो पिता रूप में हमारे में वर्षा मिलता है। और सदगुरु रूप में परम धाम में आपकी आत्मा की संपूर्ण अवस्था होती है, मतलब सदगुरु रूप में बाबा हमें परम धाम ले जाते हैं, परम धाम का रास्ता दिखाते हैं। तो ये तीनों सितारे जो हैं ये हमारे मस्तक में चमकते रहने चाहिए। ओम शांति।
Thank you. Om Shanti.
जी और किसी को पूछना है तो तुरंत अपना माइक अनम्यूट करके बोलना।
ओम शांति।
जी जी बोलिए।
भाई जी, मैं इस चीज के लिए बात करना चाहती थी। अभी एक बहन ने पूछा कि जो अ, ज्ञान है उसको तो दान करना आसान है ज्ञान रत्नों को, लेकिन जो गुण है के लिए उन्होंने बोला कि एक गुण है हर्षित मुक्ता देव देवताओं का, तो वो तो चलो ठीक है, हर्षित मुख रहते हैं हम तो गुण दान कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा कि इसके अलावा और कोई एग्जाम्पल दीजिए हर्षित मुक्ता के अलावा। तो अ, सर इतना क्लियर नहीं लगा, लेकिन मैं जो समझती हूँ मैं उसको मतलब कहना चाहती हूँ कि मेरे हिसाब से क्या होना चाहिए। जानकी दादी के लिए बाबा ने बोला कि वो सबसे बड़ा एग्जाम्पल है गुण दान करने का। तो यज्ञ में जैसे हम आए, हमने बातें सुनी उनके बारे में, तो जैसे उनके लिए कहते हैं सच्चाई, सफाई और सादगी, तो ये तीन उनके खुद के गुण थे जो कि उन्होंने हमेशा दान करे हैं, जैसे कि वो सच्चाई भी हमेशा रही उनके अंदर। सफाई, सफाई के लिए मैंने एक बार सुना था दीदी से कि हाँ, बाहर लंदन के किसी सेंटर पे थे वो, तो जैसे खाना खाते हैं और टेबल्स पे सामान रखा रहता है, तो उन्होंने कहा कि वो तुरंत उठाइए, उन्होंने कहा प्लेट्स उठाइए, कोई भी नमक की डिब्बी है या कुछ भी है तुरंत साफ कीजिए, यदि आप ऐसे रखेंगे तो ग्रस्त हो जाएगा, सेंटर नहीं रहेगा, सेंटर माने आश्रम।
ठीक। जी जी।
तो उन्होंने सफाई का भी हमेशा ध्यान रखा। और सादगी के लिए जब दादी ने शरीर छोड़ा तो हंसा दीदी, हंसा दीदी थे, उन्होंने बताया कि
जी आपने थोड़ा क्वेश्चन पूछे, क्योंकि सॉरी बहन जी, क्वेश्चन ज्यादा क्योंकि हम विस्तार नहीं नहीं करेंगे थोड़ा, क्योंकि बाकी उनको भी बोलना है, सिर्फ क्वेश्चन बताना क्या है।
नहीं क्वेश्चन नहीं, मैं यही कह रही थी गुणों का दान मतलब इस तरह से वो दे सकते हैं। और दीदी पूछ रहे थे ना कि गुण कैसे हम और चीजों को कैसे करें, माने जो गुण है वो हमारे प्रैक्टिकल लाइफ में दिखाई दे रहे हैं तभी सामने वाला उसे ग्रहण कर सकता है, तो वो गुणों का दान होगा हमारी तरफ से।
हाँ जी हाँ। जी जी जी, बहुत ही, क्योंकि दादी तो इसलिए आपने बताया ना कि सफाई दादी कैसे थी, तो ऐसे हर एक के जीवन में भी गुण है, लेकिन उसको हमें क्या करना है, दान देना।
हम्म। गुण है लेकिन प्रैक्टिकल हम यूज करें तो सामने वाला सीख सकता है।
जी जी जी। अ, अग्रवाल बहन जी कौन है या भाई जी कोई भी है?
भाई जी बस मुझे एक ही पॉइंट रखना था इसमें, जो बहन ने बोला कि गुणों के दान के लिए यही था कि जैसे मान लीजिए अगर हम गृहस्थ में देखते हैं कि अगर कोई हमारे घर के बाहर कचरा लगा देता है तो हम उसको उठा के अपने घर के अंदर का डस्टबिन यूज कर सकते हैं, मतलब डस्टबिन में डाल सकते हैं, बजाय इसके कि दोबारा उसको पलट के उसके आगे फेंक दे। तो मानो कि हमने जो बाबा की श्रीमत है उसके अकॉर्डिंग अपना एफर्ट किया और वो ऑफ कोर्स क्योंकि वो सक्सेस हमारे हाथ में है, निश्चय हमें है कि हाँ इस चीज में हमें विजय मिलेगी, तो वो उस गुण को दूसरा आ, दूसरी आत्मा जरूर उसको धारण करेगी कि हाँ इसने आ, मतलब कि कुछ भी पलट के गलत नहीं किया, गलत का जवाब गलत से ना देके ठीक से देना। तो जैसे बाबा निरहंकारी भी हैं और जैसे बाबा ने कोई बड़ा काम छोटा काम नहीं देखा, उसको हर काम को समान मानते हुए करा। तो इस तरह से मतलब जैसे आपने बोला कि हर दादी या सब में गुण होता है, बस वही है कि उसको इस तरह से परफॉर्मेंस में लेके आना कि ताकि अगला भी उसको धारण करे। ओम शांति।
हम्म। तो ऐसे तो हमें जी।
ओम शांति भाई जी। ओम शांति भाई जी, आवाज आ रही है?
जी जी।
हाँ जी भाई जी, जैसे अभी डिस्कशन चल रही है ना गुणों के दान को लेकर, तो गुणों का दान तो हम अपने प्रैक्टिकल लाइफ से कर सकते हैं कि अपने एक्शन द्वारा दूसरों को समझा सकते हैं। जहाँ पर वाणी की सेवा नहीं चलती ना, वहां पर भाई जी मतलब गुणों की सेवा चलती है, गुण दान कर सकते हैं। तो मैं इसका एग्जाम्पल देती हूँ कि अभी हम मधुबन से वापस आ रहे थे, तो पहले तो जाते हुए भी ऐसा हुआ कि एक मतलब ज्ञान में नहीं है वो आत्मा, लेकिन हम आत्माओं के सहयोग से, हम भाई बहने जितने भी BK भाई बहने थे ना, तो हमारा आपस में इतना मतलब स्नेह था, सहयोग था, तो इस चीज से वो आत्माएँ ना बहुत इम्प्रेस हुई। तो फिर इतना उनको खुशी हुई तो उनको वाणी से भी सेवा की, उनके ऊपर उस चीज का इम्पैक्ट तो पड़ा। लेकिन लास्ट में फिर जाते हुए उस आत्मा ने मुझे यज्ञ में धन जो है दान करने के लिए कहा। तो मैंने कहा इस बार तो चलो मैं दान कर रही हूँ, आपका डाल रही हूँ बाबा के यज्ञ में, लेकिन नेक्स्ट टाइम आपको खुद वहां पर जाकर आपको डालना है धन। तो वो बहुत खुशी और उसने कहा कि हाँ मैं जरूर जाऊंगी। और फिर वापस आते हुए हम जैसे ही ज्ञान का दान मतलब उनको ज्ञान समझा रहे थे एक आत्मा को, तो उसके ऊपर इस चीज का इम्पैक्ट नहीं पड़ा। तो एक आत्मा ना मतलब जैसे आत्माएं कचरा बाहर विंडो से फेंकती हैं, तो हमारी ये नेचर है कि हम पॉलीथीन में जो भी सामान है हम उसको वेस्ट जो है वो उसमें डालते हैं, तो उसको फिर डस्टबिन में फेंकते हैं। तो मैंने उनको मना किया, मैंने कहा कि एक्चुअली वो रेलवे की ना इंटरव्यू के लिए जा रहे थे, तो मैंने कहा कि आप रेलवे के लिए जा रहे हो तो आप रेलवे पर ही आप ऐसे कचरा कर रहे हो, तो ये तो अभी से आपकी सेवा शुरू होनी चाहिए। तो जो दूसरी आत्मा के ऊपर वाणी को समझाई इतना नहीं इम्पैक्ट पड़ा, लेकिन जब उसको ये हमारा प्रैक्टिकल एक्शन जो उसको सामने आया तो फिर वो मुझे पूछने लगे पूरी टाइमिंग्स, पूरा टाइम शेड्यूल की कितने बजे क्लासेस चल रही हैं। तो ये चीज कि वो चाहती थी कि अब मैं ज्ञान में जाऊं, तो उस चीज को उन्होंने मेरे से पूरा एड्रेस लिया। तो इस प्रकार से वहाँ ये जो हमारे एक्शंस हैं दूसरे के ऊपर बहुत प्रभावित होते हैं।
हम्म।
ओम शांति।
जी ठीक है, तो आपको और भी कुछ क्वेश्चन होंगे तो कल हम इसके लिए पूरा देंगे, थोड़ा कल भी हम पढ़ेंगे। ओके, अच्छा ji,
Thank you everyone for making me understand गुणों का दान. Thank you each and everyone.
भाई कल बफर डे है कि संडे बफर डे होता है?
जी thank you आपको।
कल
जी जी सुनिए सुनिए, देखो कि पहले पहले भी बताया था कि एक दिन पहले शेड्यूल चलता है। जैसे अभी देखो कि अभी जो मुरली पड़ी ये हम कल सुबह मुरली पढ़ेंगे। तो संडे को बफर डे होता है सुबह का, तो हमारा बफर डे कब होगा? आज माना सॉरी सैटरडे इवनिंग को। तो इसलिए चार्ट को अपना पूरा समझना है कि कैसे हम चार्ट के अनुसार चलते हैं। कल के दिन की मुरली एक दिन पहले हम इसमें पढ़ते हैं। इसका रीजन भी मैं आपको बताता हूँ कि यूट्यूब में सभी को दिखाना पड़ता है ना, तो दोनों एक सड़क दिखाना बहुत इजी हो जाता है। नहीं तो सुबह की मुरली अलग, शाम की मुरली अलग, ये थोड़ा अलग अलग हो जाता है।
तो इसलिए संडे को बफर डे सुबह है तो वो हमारे इधर सैटरडे को होगा। लेकिन हाँ, कई बार हम थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करते हैं, कई अगर गेस्ट आते हैं कुछ तो ठीक है। ओम शांति, सभी को गुड नाइट, थैंक यू। और सब एक मिनट साइलेंस रखेंगे उसके बाद।